नहीं होगा तो cyber cell वाले आएंगे, आपको अरेस्ट कर लेंगे, पुलिस आएगी आपको अरेस्ट कर लेगी। मतलब इतने बड़े लेवल पे ये एक तरह का हवा खड़ा किया जा रहा है कि जैसे पता ही नहीं क्या होने वाला है। और एक आम इंसान इतना हड़बड़ा जा रहा है, इतना हड़बड़ा जा रहा है कि बहुत सारे फ्रॉड करने वाले इसी हड़बड़ी का कि यह जो निराशाजनक माहौल लोगों ने खड़ा कर रखा है, इस निराशाजनक माहौल से आपको मैं निकाल सकूं और आपको यह यकीन दिला सकूं कि अगर आपका bank account Freeze हुआ है तो डेफिनेटली वह अनफ्रीज भी होगा। थोड़ा सा आपको उस पर अपना समय खर्च करना पड़ेगा और सब्र करना पड़ेगा। Hello everyone and welcome to my channel judgements in criminal law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त amit kashyap। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के हेडिंग को देखकर अगर आप यह सोच रहे हैं कि मैं यहां पर कोई मोटिवेशनल स्पीच देने वाला हूं तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि मैं कोई मोटिवेशनल स्पीच नहीं देने वाला हूं। मैं freezing of bank account के संबंध में बात करने वाला हूं। Friends, freezing of bank account के संबंध में पहली बात तो यह है कि नो डाउट यह लॉ जो है और इससे रिलेटेड जो पूरा का पूरा प्रोसीजर है वह आम लोगों के लिए अब एक सिरदर्द बनता जा रहा है। सवाल सिर्फ प्रोसीजर का ही नहीं है, इस प्रोसीजर के लूप होल्स का फ़ायदा उठाकर जिस प्रकार से स्कैम करने वाले, फ्रॉड करने वाले आम लोगों को परेशान कर रहे हैं, उन्हें फंसा रहे हैं और उनका bank account Freeze करवा रहे हैं, वह निश्चित ही एक निराशाजनक स्थिति पैदा कर रही है। कोई भी व्यक्ति किसी के खिलाफ cyber cell में एक कंप्लेंट ठोक दे रहा है और cyber cell जो है उस कंप्लेंट पर बिना सोचे समझे किसी भी व्यक्ति का bank account को Freeze कर रहा है। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार रोजाना लगभग दो से तीन हजार बैंक अकाउंट्स को cyber cell Freeze कर रहा है। Freezing of bank account का लॉ तो अपने जगह पर बहुत ही सही है और उसे बहुत सोच समझकर बनाया गया था, लेकिन इसके संबंध में जो प्रोसीजर है, जो प्रक्रिया अपनाई जा रही है, उसमें इतने लूप होल्स हैं कि आम आदमी परेशान होकर रह गया है। फॉर एग्जाम्पल, आपके bank account को Freeze कर दिया गया है तो सबसे पहले तो bank से यह इंफॉर्मेशन निकालना ही कि किस cyber cell ने आपके bank account को Freeze किया है, बहुत मुश्किल है। अगर आप यह इंफॉर्मेशन निकलवा भी लेते हैं bank से तो फिर उस cyber cell को कांटेक्ट कैसे किया जाए, यह एक और बड़ी समस्या है, क्योंकि bank वाले न जल्दी ईमेल दे रहे हैं और न ही वहाँ का फ़ोन नंबर देते हैं। चलो किसी तरह से आपने bank वाले को बोलकर ईमेल एड्रेस भी निकाल लिया, तो उस ईमेल एड्रेस पे अगर आप cyber cell को मैसेज कर रहे हो तो एक एक सप्ताह, दस दस दिन, पंद्रह पंद्रह दिन, बीस बीस दिन तक उधर से कोई जवाब ही आपको नहीं आता है। जवाब आता भी है तो जब आप ऑब्जेक्शनेबल ट्रांजैक्शन के संबंध में कोई क्लैरिफिकेशन दे भी देते हैं तो महीने, दो महीने, तीन तीन महीने तक का समय cyber cell ले रहा है उस संबंध में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के लिए। इतने समय के बाद जाकर एक व्यक्ति को पता चलता है कि उसका bank account अभी तुरंत रिलीज हो रहा है या फिर आगे और भी किसी प्रक्रिया को उन्हें अपनाना पड़ेगा।
समस्याएँ तब और जटिल हो जाती हैं जब बिहार में बैठा एक व्यक्ति का bank account Freeze हो रहा है तेलंगाना cyber cell के द्वारा या केरला के cyber cell के द्वारा। अब बिहार में बैठे उस व्यक्ति के लिए तेलंगाना जाना या फिर केरला जाना इट्स अ टफ चैलेंज. इसी प्रकार से राजस्थान में बैठे एक व्यक्ति को पता चल रहा है कि तेलंगाना cyber cell से उनका bank account Freeze कर दिया गया है। केरला में बैठे एक व्यक्ति को पता चल रहा है कि गुजरात cyber cell से उसका bank account Freeze कर दिया गया है। बंगाल में बैठे लोगों को पता चल रहा है कि गुजरात cyber cell ने उनके bank account को Freeze कर दिया है। तो अब आप समझ सकते हैं कि इस परिस्थिति में अगर cyber cell किसी भी व्यक्ति को बुला देता है कि भाई आप हमारे सामने आकर क्लैरिफाई करो अपने ट्रांजैक्शन के संबंध में, तो it is definitely not an easy task. इतनी लंबी दूरी तय करके दूसरे स्टेट के cyber cell के पास जाना और क्लैरिफिकेशन रखना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और उस परिस्थिति में तो खास करके जब आपको यह भी पता नहीं चल पा रहा है कि पूरा मामला है क्या, कोई अगर एफआईआर भी हुआ है तो वो आपके नाम पर हुआ है या नहीं हुआ है, या फिर आपका bank account सिर्फ एक फ्रॉड ट्रांजैक्शन में फंस गया है, इस संबंध में cyber cell कोई जानकारी नहीं दे रहा है और अल्टीमेटली एक आदमी पूरी तरह से परेशान होकर रह जाता है और वह सोचकर हैरान परेशान है कि किस प्रकार से वह इतनी दूरी तय करके cyber cell के पास जाए, bank account के संबंध में क्लैरिफिकेशन दे या फिर किस प्रकार से इस पूरे मामले को सॉल्व करे। इस संबंध में बहुत सारे bank के जो लोग हैं वह भी निगेटिव रोल प्ले कर रहे हैं। जब भी आप उनसे जाते हैं और उनसे डिटेल मांगते हैं तो पता चलता है कि bank वाले आपको तरह-तरह के निगेटिव बातें बोलते हैं और कहते हैं कि आपका bank account रिलीज हो ही नहीं सकता है या फला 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 समस्या है, ये समस्या है, वो समस्या है, पता नहीं क्या ही है। और वह आपको यही सलाह देंगे कि आप bank account को यूँ ही छोड़ दो, यूँ ही पड़े रहने दो, सात आठ महीने बाद, साल भर के बाद आपका bank account शायद खुद ब खुद रिलीज हो जाए या फिर कोई सेटलमेंट का अगर मौका मिलेगा तो bank वाले खुद ही आपके इस मैटर को सेटल करवा देंगे। इस तरह की कुछ निराशाजनक बातें bank वालों के द्वारा भी उन लोगों को कही जा रही है जिनका bank account Freeze हो गया है। इसके अलावा कुछ लोग जिनके bank account Freeze हुए हैं वह लोकल cyber cell को उन्होंने कांटेक्ट किया है तो cyber cell वाले उन्हें पूरी तरह से हताश कर रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ से तो कुछ होगा नहीं। तो ये तो बात लॉजिक समझ में आती है कि अगर सपोज बिहार में किसी बंदे का अगर bank account Freeze हुआ है और अगर उसे तेलंगाना पुलिस ने किया है या तेलंगाना cyber cell ने किया है तो बिहार cyber cell इसमें कुछ नहीं कर पाएगा।
डेफिनेटली उस व्यक्ति को हर हालत में तेलंगाना cyber cell को तो कांटेक्ट करना ही पड़ेगा। यहाँ तक तो बात समझ में आती है, लेकिन cyber cell के द्वारा भी इन लोगों को इस तरह से हताश और निराश कर दिया जा रहा है कि जल्दी से जल्दी आप वहाँ पर जाओ, इस संबंध में क्लेरिफिकेशन दो, देखो आपका मामला क्या है, नहीं होगा तो cyber cell वाले आएंगे, आपको अरेस्ट कर लेंगे, पुलिस आएगी आपको अरेस्ट कर लेगी। मतलब इतने बड़े लेवल पे ये एक तरह का हवा खड़ा किया जा रहा है कि जैसे पता ही नहीं क्या होने वाला है। और एक आम इंसान इतना हड़बड़ा जा रहा है, इतना हड़बड़ा जा रहा है कि बहुत सारे फ्रॉड करने वाले इसी हड़बड़ी का नतीजा उठाकर जिनका bank account Freeze हो रहा है उन लोगों को लगातार ठग रहे हैं। तो यह तीन चार कारण जो मैंने मोटे तौर पर आपको बताया है, इससे लोग बहुत ही निराश हो रहे हैं और उनको यह लग रहा है कि उनका यह प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं होगा। अब इस वीडियो को बनाने का कारण यह था कि यह जो निराशाजनक माहौल लोगों ने खड़ा कर रखा है, इस निराशाजनक माहौल से आपको मैं निकाल सकूं और आपको यह यकीन दिला सकूं कि अगर आपका bank account Freeze हुआ है तो डेफिनेटली वह अनफ्रीज भी होगा। थोड़ा सा आपको उस पर अपना समय खर्च करना पड़ेगा और सब्र करना पड़ेगा। मैं आपको बताऊं कि जितने भी आ, मैंने freezing of bank account के संबंध में Videos बनाए हैं और उनमें जो भी मैंने समस्या या उसका निदान आपके सामने रखा है वह कहीं से भी बुकिश नॉलेज नहीं है। मैंने वह सारे अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पे आपके सामने रखे हैं या फिर उन लोगों से बात करके मैंने आपके सामने उन लोगों की बातें रखी हैं जिनकी समस्याएं सॉल्व हुई हैं। इस समस्या से रिलेटेड बहुत सारे लोग मुझे कांटेक्ट करते हैं और अपनी अपनी समस्याओं को मुझे बताते हैं। उन सारे लोगों की समस्याओं को सुनकर और जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रहा है अभी तक, इसी के आधार पर मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आपका bank account आज Freeze हुआ है तो कल अनफ्रीज भी होगा। यकीन रखें, सब्र रखें, डेफिनेटली होगा। डेफिनेटली मैं जानता हूं कि यह समस्याएं बहुत बड़े लेवल पर है और यह एक ड्रैकोनियन लॉ में तब्दील होता जा रहा है धीरे धीरे। लेकिन सवाल है कि रोने और पिटने से तो हमारा bank account रिलीज होने वाला नहीं है, तो इसमें हमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्शन तो लेना ही पड़ेगा, तभी जाकर हमारा bank account जो है वह रिलीज होगा। पहला बात जो यह लोग कहते हैं कि cyber cell से कांटेक्ट होता ही नहीं है, यह बिल्कुल गलत बात है। हो सकता है किसी का पर्सनल एक्सपीरियंस ऐसा रहा हो, लेकिन एक व्यक्ति के साथ अगर ऐसा एक्सपीरियंस है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि दूसरों के साथ भी ऐसा ही एक्सपीरियंस हो। सैकड़ों लोगों को मैंने यह सजेशन दिया था, उन लोगों ने cyber cell को ईमेल से कांटेक्ट किया था और उन्हें जवाब मिला है। दूसरी बात, cyber cell जब भी जवाब देता है तो या तो वो ईमेल से रिप्लाई करता है या फिर अगर आपका व्हाट्सअप नंबर है तो हो सकता है कि आपके व्हाट्सअप नंबर पर भी वह रिप्लाई भेजे।
जो भी ऑब्जेक्शन cyber cell आपके ट्रांजैक्शन के संबंध में बता रहा है, उस संबंध में आप सारे ऑब्जेक्शन को दूर करें, क्लैरिफाई करें और वापस उसे cyber cell को भेज दें। अब यह जो लोग सोचते हैं कि चलो हमने भेज तो दिया लेकिन cyber cell कुछ नहीं कर रहा है, तो ये दूसरी गलतफहमी है, क्योंकि cyber cell डेफिनेटली इस संबंध में इन्वेस्टिगेशन करता है और इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करके आपके bank account को रिलीज करने का आदेश दे देता है। अगर कोई ऑब्जेक्शनेबल पैसा है तो वह उस पर अपना होल्ड बनाकर रखता है, लेकिन आपके bank account को रिलीज कर देता है। अब आप पूछोगे कि आपको कैसे पता कि cyber cell जो है वह bank account रिलीज करता ही करता है, तो इसके जवाब में मैं यही कह सकता हूं कि मेरे पास अभी 25 से 30 ऐसे cyber cell के नोटिसेस पड़े हुए हैं जिनमें cyber cell ने बैंकों को विभिन्न लोगों के बैंक अकाउंट्स को रिलीज करने का आदेश दिया था। मैं वो नोटिसेस यहाँ पर इसलिए नहीं शो कर सकता हूँ क्योंकि एक तो मेरे यह प्रोफेशनल एथिक के खिलाफ होगा और दूसरा कि यह आ, किसी के प्राइवेट इंफॉर्मेशन को पब्लिक में लाना हो जाएगा। इसलिए मैं इस प्रकार के जो भी नोटिसेस हैं वह आपको दिखा तो नहीं सकता हूं, लेकिन आप यकीन मानिए कि अगर आपने प्रॉपरली cyber cell को कांटेक्ट किया है तो डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा ही होगा। इस मामले में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वह है कि आपको थोड़ा सब्र रखना होगा। थोड़ा सा आप समय दोगे, सब्र करोगे तो डेफिनेटली इसमें आपको रिजल्ट मिल जाएगा। आप cyber cell को कांटेक्ट करने की कोशिश को जारी रखें, उन्हें ईमेल के द्वारा या जो भी सोर्स है आप उनसे कांटेक्ट करें और डेफिनेटली थोड़े समय में आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा और आपका bank account अनफ्रीज भी हो जाएगा। आशा करता हूं मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thanks for watching.